Good afternoon students. तो आज का हमारा टॉपिक है सिग्निफिकेंस ऑफ द एटमॉस्फेयर. इससे पहले वाले लेक्चर में हमने स्ट्रक्चर ऑफ एटमॉस्फेयर के बारे में पढ़ा था, तो हम थोड़ा रिवीजन करेंगे। हमने पढ़ा था कि एटमॉस्फेयर में पाँच लेयर होते हैं, ट्रोपोस्फेयर, स्ट्रेटोस्फेयर, मीजोस्फेयर, थर्मोस्फेयर और एक्सोस्फेयर। तो हम इन इन लेयर को थोड़ा रिवीजन करेंगे। तो ट्रोपोस्फेयर के बारे में हमने पढ़ा था कि एक तो ये सबसे क्लोज लेयर होते हैं अर्थ सरफेस के और सबसे लोएस्ट लेयर होते हैं एटमॉस्फेयर के, और इसका हाइट जो है वो एट टू फोर्टीन किलोमीटर तक होते हैं इसका हाइट। और टेम्परेचर जो है, जितना हम ऊपर की तरफ जाएँगे टेम्परेचर जो है हर एक 165 मीटर के बाद वन डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होते जाता है, उसे हमने लेप्स रेट कहा था। और dust particle, water vapour, impurities, rainfall, clouds, wind, ये सारे चीज़ जो है वो कहाँ पे प्रेजेंट होते हैं, ट्रोपोस्फेयर के लेयर में। फिर ट्रोपोस्फेयर के लेयर के बाद आते हैं स्ट्रेटोस्फेयर। स्ट्रेटोस्फेयर और ट्रोपोस्फेयर के बीच में जो बाउंड्री होता है उसे हमने कहा था ट्रोपोपस, और इसका हाइट जो है वो 50 किलोमीटर है फ्रॉम द अर्थ सरफेस से। और इस यहाँ पे भी स्ट्रेटोस्फेयर पे, पे भी क्या होता है, टेम्परेचर जो है वो सेम रहता है, मतलब जितना हम ऊपर के ऊपर की तरफ जाएँगे टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होते जाता है। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ स्ट्रेटोस्फेयर में क्या होता है कि स्ट्रेटोस्फेयर के लोअर लेयर में क्या चलते हैं, एरोप्लेन जो है वो फ्लाई करते हैं। और स्ट्रेटोस्फेयर के अपर मोस्ट लेयर को क्या कहते हैं, स्ट्रेटोपस कहते हैं। फिर स्ट्रेटोस्फेयर के बाद आते हैं मीजोस्फेयर। मीजोस्फेयर जो है उसका हाइट एट्टी किलोमीटर होता है फ्रॉम द अर्थ सरफेस से। और इस लैंड में क्या होता है कि टेम्परेचर ऑफ द एयर जो है वो बहुत कम होता है, और जितना हम ऊपर की तरफ जाएँगे टेम्परेचर जो है वो डिक्रीज होते जाता है, लगभग माइनस हंड्रेड डिग्री सेल्सियस तक इस लेयर में टेम्परेचर होते हैं। और ये सबसे कोल्डेस्ट लेयर होते हैं एटमॉस्फेयर के। फिर इसके बाद हमने पढ़ा था थर्मोस्फेयर। थर्मोस्फेयर जो है थर्मोस्फेयर जो है वो आता है मीजोस्फेयर के बाद। थर्मोस्फेयर में क्या होता है कि इसका टेम्परेचर, यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो बहुत इंक्रीज होता है, मतलब यहाँ पे टेम्परेचर जो है वो इंक्रीज होते जाता है। जितना हम ऊपर की ऊपर की तरफ जाएँगे टेम्परेचर जो है वो रैपिडली इंक्रीज होते जाता है। लगभग ये इसका टेम्परेचर जो है वो 1500 डिग्री सेल्सियस तक यहाँ पे टेम्परेचर होता है।
और थर्मोस्फेयर को हमने फर्दर डिवाइड किया था आइनोस्फेयर एंड एक्सोस्फेयर के। तो आज का हमारा टॉपिक है सिग्निफिकेंस ऑफ द एटमॉस्फेयर. हम यहाँ से स्टार्ट करेंगे। तो सिग्निफिकेंस ऑफ द एटमॉस्फेयर किसे कहते हैं? सिग्निफिकेंस ऑफ द एटमॉस्फेयर मतलब एटमॉस्फेयर के क्या फ़ायदे हैं। The various component of the atmosphere helps life to exist on earth. हमने पढ़ा था कि एटमॉस्फेयर में बहुत सारे कंपोनेंट्स होते हैं, जैसे कि डस्ट पार्टिकल्स होते हैं, वाटर वेपर्स होते हैं, अलग अलग गैसेस होते हैं, नाइट्रोजन गैस होते हैं, ऑक्सीजन होता है। इन सारी चीज़ों की वजह से, इन सारे कंपोनेंट की वजह से क्या होता है कि अर्थ पे लाइफ एग्जिस्ट होता है। और the main constituent of the atmosphere is nitrogen. सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ एटमॉस्फेयर की वो क्या है? नाइट्रोजन। हमने पढ़ा था कि नाइट्रोजन जो है वो 78% होते हैं एटमॉस्फेयर में। तो नाइट्रोजन जो है वो मेन इम्पोर्टेंट चीज़ है एटमॉस्फेयर के। और it is need to maintain the fertility of the soil and also vital for the plant. ये नाइट्रोजन गैस जो है वो क्या करता है, एक तो ये सॉइल के फर्टिलिटी को मेंटेन रखता है और ये अहम रोल प्ले करते हैं, अहम होता है किसके लिए, प्लांट के लिए। ये एक तो ये क्या करता है, सॉइल की फर्टिलिटी को मेंटेन करता है, दूसरा ये इम्पोर्टेंट होता है, एक अहम रोल प्ले करता है प्लांट्स के लिए। Oxygen is needed by the human being and animal to breathe. और ऑक्सीजन जो है वो एनिमल के लिए और ह्यूमन बीइंग के लिए ज़रूरी है ब्रीथ लेने के लिए, सांस लेने के लिए। और कार्बन डाइऑक्साइड जो है is needed by the plant to make their own food. It also keep the earth warm by absorbing the heat radiation from the surface. और कार्बन डाइऑक्साइड जो है वो ज़रूरी होता है प्लांट्स के लिए to make their own food, वो अपना खाना बनाने के लिए प्लांट्स को, मतलब प्लांट्स को अपना खाना बनाने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड बहुत ज़रूरी होता है। और ये क्या करता है, एक तो ये अर्थ वो अर्थ को वार्म रखते हैं। Ozone prevent the sun's harmful ultraviolet rays from reaching the earth surface. Ozone क्या करते हैं, ओजोन जो है वो प्रिवेंट करता है जो सन से हार्मफुल यूवी रेज आता है, अल्ट्रावायलेट रेज आता है, वो उससे क्या करते हैं, प्रिवेंट करते हैं, बचाते हैं, उससे हमें बचाते हैं। और जो water vapour present in the atmosphere causes precipitation and condensation. जो वाटर वेपर प्रेजेंट होते हैं एटमॉस्फेयर में किसकी वजह से, प्रिसिपिटेशन एंड कंडेंसेशन की वजह से। मतलब इसकी वजह से क्या होता है, वाटर वेपर की वजह से कि प्रिसिपिटेशन होते हैं और कंडेंसेशन होते हैं।
The dust particle from the nucleus from condensation which result in the formation of clouds that causes the rainfall and snowfall. जो डस्ट पार्टिकल्स की वजह से क्या होता है, कंडेंसेशन होता है, उससे क्या होता है, क्लाउड्स बनते हैं और क्लाउड्स के क्लाउड्स बनने से क्या होता है, हमें रेनफॉल्स होते हैं और स्नोफॉल होते हैं। डस्ट पार्टिकल्स की वजह से कंडेंसेशन होते हैं और कंडेंसेशन की वजह से क्लाउड्स बनते हैं। क्लाउड्स से क्या होता है कि क्लाउड्स बनने से हमें मतलब रेनफॉल आते हैं और स्नोफॉल होते हैं। तो आज का हमारा टॉपिक यही तक था। इंशाल्लाह कल से हम नया जो क्वेश्चन स्टार्ट करेंगे। अल्लाह हाफिज़।